यहाँ पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करें।
Hello friends, आज मैं आपको बहुत ही कम कपड़े में फुल स्लीव वाली कुर्ती बनाना बताऊंगी। देखिए, नॉर्मली हमारी कुर्ती का कपड़ा सवा दो से ढाई मीटर आता है, लेकिन आज मैं आपको डेढ़ मीटर कपड़े में फुल स्लीव वाली कुर्ती बनाना बताऊंगी। इस वीडियो को देख के आप भी बहुत ही कम कपड़े में अपने लिए कुर्ती तैयार कर सकते हो। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने अपनी कुर्ती के लिए डेढ़ मीटर कपड़ा लिया है, ये आप देख सकते हैं। ये हमारे कपड़े की लंबाई है और ये हमारे कपड़े की चौड़ाई है। देखिए, इस कपड़े की जो चौड़ाई है यानी कि इसका जो पन्ना है वो नॉर्मल है, जैसी हमारी हर ड्रेस का पन्ना आता है, यानी कि इसका पन्ना एक मीटर का है। ये आप देख सकते हो, हमारी हर ड्रेस के कपड़े का पन्ना एक मीटर ही आता है, तो इसका पन्ना भी एक मीटर ही है। किसी किसी कपड़े का पन्ना बड़ा आता है, लेकिन इस कपड़े का पन्ना बिल्कुल नॉर्मल है। ये लंबाई है तो लंबाई में से मैंने कपड़ा मोड़ के रखा है, या आप देख सकते हैं ये इसकी सीधी साइड है और ऊपर की तरफ इसकी उल्टी साइड है। तो लंबाई में से हम कपड़े को मोड़ के ही रखेंगे और इसमें से हम आड़े कपड़े में से कुर्ती बनाएंगे, क्योंकि इसमें जो प्रिंट है वो आड़ा है, तो इसी हिसाब से हम अपनी कुर्ती की कटिंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इसकी खुले वाली साइड है, आप देख सकते हो, और ये इसकी बंद वाली साइड है। तो आपके पास कपड़ा कम है तो आपको खुले वाली साइड से कपड़ा मोड़ना है। देखिए, आपके पास कम कपड़ा है तो आप इस तरीके से खुले वाली साइड से कपड़े को फोल्ड करेंगे और आपको कपड़ा इस तरीके से फोल्ड नहीं करना है। कई बार हम पूरे कपड़े को फोल्ड करके अपनी कुर्ती की कटिंग करते हैं। अगर आप इस तरीके से कटिंग करेंगे तो आपकी स्लीवें जो इसमें से नहीं बनेंगी। तो आपको यहाँ से इतना कपड़ा मोड़ना है जितना आप अपनी कुर्ती का नीचे से तैयार घेर रखोगे, उससे आपको एक इंच, एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। यानी कि मैं अपनी कुर्ती का जो घेर है तैयार 21 इंच रखूंगी, तो यहाँ पे मैं साढ़े दस इंच पे मार्क करूंगी और डेढ़ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है, जो हम दोनों साइड में फोल्ड करेंगे चाक में। और अब हम देखिए दोनों साइड की जो किन्नी है इस पे मार्क करेंगे, इसकी हम कटिंग कर देंगे। किन्नी से हमारी कुर्ती में फिनिशिंग नहीं आएगी, तो इसलिए हम दोनों साइड की किन्नी पे मार्क करेंगे और इस किन्नी की हम कटिंग कर देंगे बाद में। अब मैं इसकी कटिंग करूंगी तो उससे पहले मैं आपको मेजरमेंट दिखा दूं। देखिए, साढ़े तेरह इंच शोल्डर है, उन्नीस इंच की चेस्ट है, पंद्रह इंच कमर है, बीस इंच हिप है, सैंतीस इंच की लेंथ है, अठारह इंच की स्लीव रहेगी। ये मैंने अपना मेजरमेंट है जो हाफ करके लिखा हुआ है, तो मैं इसी मेजरमेंट के हिसाब से अपनी कुर्ती की कटिंग करूंगी। देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे हम आधा इंच इधर ऐसे निशान लगाएँगे और यहाँ से यहाँ हम साढ़े छः इंच पे आर्म होल के लिए मार्क करेंगे। और इसके बाद देखिए हमारी जो चेस्ट छत्तीस इंच का हाफ मैंने अठारह इंच लिया था तो अठारह का मैं हाफ करूँगी तो यहाँ पे मैं नौ इंच रखूँगी। ये देखिए यहाँ पे मैं नौ इंच रखूँगी और कमर हमारी हाफ में पंद्रह इंच है तो पंद्रह इंच का भी हम हाफ करेंगे तो यहाँ पे हम साढ़े सात पे मार्क करेंगे। इसके बाद यहाँ से हम इक्कीस इंच पे हिप के लिए मार्क करेंगे। और इसके बाद में हिप की जो इस तरह लूजिंग है वो हम अठारह का हाफ साढ़े नौ इंच लेंगे। और अब हम सभी निशानों को ऐसे मिला देंगे। देखिए हाफ जो मेजरमेंट मैंने इसलिए लिखा था क्योंकि जैसे हम पूरा मेजरमेंट लेते हैं गुलाई में तो उसका हम चौथाई भाग के हिसाब से कटिंग करते हैं, तो उसमें आपको समझने में थोड़ी दिक्कत आती है, इसलिए मैंने अपना जो मेजरमेंट हाफ करके लिख लिया था और उसके उसी हिसाब से मैं अपनी कुर्ती की कटिंग कर रही हूँ। अब देखिए यहाँ से हम अपनी कुर्ती की जो लेंथ है वो रखेंगे सैंतीस इंच तैयार रखेंगे और यहाँ से हम इसको ऐसे सीधा कर लेंगे। अब इसके बाद हम इसमें दो दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे। यहाँ पे मैं डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लूँगी, हिप के हिप के बराबर से मैं डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लूँगी। अब मैं बैक आर्म होल के लिए यहाँ पर गुलाई दूंगी और पहले हम बाहर वाले निशान पे से इसकी ऐसे कटिंग करेंगे। और इसके बाद में देखिए हम जो बैक वाला हिस्सा है उसको हम एक साइड में कर देंगे और अब हम फ्रंट वाले आर्म होल की गुलाई देंगे। ये देखिए ये हमने बैक और फ्रंट की कटिंग कंप्लीट कर ली है। इसके बाद हम इसमें ऐसे कट लगा देंगे और इस कपड़े में से हम अपनी स्लीव बनाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कपड़ा मैंने, ये हमारा कपड़ा डबल है, ये आप देख सकते हैं। अब हम इसको ऐसे करके और देखिए हम इस तरीके से कटिंग करेंगे तो जो हमारी स्लीव है उसमें प्रिंट उल्टा सीधा आ जाएगा, यानी कि एक साइड की स्लीव में प्रिंट उल्टा आ जाएगा और एक साइड की स्लीव में सीधा आ जाएगा। तो इसलिए हम इसको कट करके और फिर हम दोनों साइड के प्रिंट को ऐसे एक जैसा रखेंगे। ये मैंने यहाँ से कट कर लिया है बीच सेंटर में से कपड़ा। अब हम इसको ऐसे रखेंगे ताकि हमारी दोनों साइड की स्लीव में प्रिंट एक जैसा आएगा। या आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको प्रिंट एक जैसा कर लेना है। तो यहाँ पे मैं दोनों कपड़ों को ऐसे बराबर करके रख लूँगी और दोनों साइड में जो किन्नी है इसकी मैं कटिंग कर लूँगी। देखिए अब हम सबसे पहले यहाँ पे आर्म होल को नापेंगे। ये देखिए, ये मैं बिगनियर्स के हिसाब से बता रही हूँ, तो जितना हमारा आर्म होल है उतना ही हम अपनी स्लीव का जो गुलाई का आर्म होल है वो रखेंगे। यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे मार्क करेंगे। लेंथ हमारी अठारह इंच तैयार रहेगी, तो यहाँ पे हमने बीस इंच लिया है। दोनों साइड की किन्नी को हम कट कर देंगे। देखिए एक साइड की किन्नी ऊपर की तरफ है और एक साइड की किन्नी नीचे की तरफ है। और अब हम साढ़े तीन इंच पे ऐसे इसमें गुलाई देंगे। हमको ये दस इंच कपड़ा बना लेना है। ये देखिए कई बार मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि हमारी स्लीव जोड़ती समय गुलाई में कम पड़ जाती है, तो आप इस तरीके से नाप के कटिंग करेंगे तो आपकी जो स्लीव है गुलाई में कभी कम नहीं पड़ेगी। यहाँ पे मैं पाँच इंच रखूँगी और इस निशान को ऐसे यहाँ पर मिला दूंगी। यहाँ पे सिलाई के लिए मैं ऐसे मेजर में मार्जिन रख लूँगी। अब मैं इसकी ऐसे यहाँ से कटिंग करूँगी। ऊपर की तरफ मैंने पहले ही मार्जिन रख लिया है, यानी कि पूरा हमने दस इंच टोटल रखा था। अब आप देख सकते हैं एक साइड की स्लीव में यहाँ पे हल्का सा जोंट आएगा, क्योंकि ये कपड़ा बहुत ही कम था तो इसलिए एक साइड की स्लीव कंप्लीट है और एक साइड की स्लीव में हम यहाँ पे हल्का सा जोंट लगाएंगे। सिलाई करने के बाद में ये जोंट अंदर ही आ जाएगा, बाहर की तरफ आपका जोंट नज़र नहीं आएगा। अगर थोड़ा बहुत जोंट बाहर की तरफ नज़र आता है तो वो उससे कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ये यहाँ पर रहेगा नीचे बाजू के तो ये नज़र भी नहीं आता है। अब हम इसको ऐसे रखेंगे, यहाँ पर ये जोंट को रखेंगे। दोनों साइड की स्लीव में से हम एक एक साइड को उठाएंगे और जो फ्रंट साइड में हम गहराई देते हैं वो गहराई देंगे। देखिए नीचे वाले हिस्से को छोड़ देंगे और बीच वाले हिस्से दोनों साइड की स्लीव का हम ऐसे कट करेंगे।
ये देखिए दोनों साइड की स्लीव में फ्रंट साइड में ये गहराई आएगी, आप देख सकते हो। कई बार हम इसको अलग-अलग नहीं दिखाते हैं तो आप बोलते हैं कि आपने एक साइड की स्लीव कट की है या फिर बोलते हैं एक साइड की स्लीव में ही आपने गहराई दे दी है। तो इसीलिए मैंने आपको अलग-अलग करके आज ये वीडियो बनाई है। और तैयार होने के बाद में हमारी कुर्ती कुछ इस तरीके से दिखेगी, आप देख सकते हैं। 1.5 मीटर कपड़े में हमने कितनी सुंदर कुर्ती कंप्लीट कर ली है और पूरी कुर्ती हमारी कंप्लीट है। और इस कुर्ती की जो स्टिचिंग है, देखिए मैंने बाजू के ऊपर पाइपिंग लगाई है और नेक के ऊपर भी पाइपिंग लगाई है। और इसकी नेक और स्लीव की जो स्टिचिंग है उसकी वीडियो मैंने अपलोड कर दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप इसका नेक डिजाइन, स्लीव पे पाइपिंग वो देख सकते हैं। बाकी जो स्टिचिंग है वो नॉर्मल है, वो तो आप कर ही लेंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें। ये इसके साथ की सलवार है तो वह ये कपड़ा भी मैं आपको दिखा दूं, इसमें इसी के मैच करते हुए प्रिंट वाला कपड़ा है। इसके बाद में मैं आपको सलवार की कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो अपलोड करूंगी। दो मीटर कपड़े में हम पटियाला सलवार बनाएंगे तो ये वीडियो ज़रूर देखें कि दो मीटर कपड़े में आप किस तरीके से ज़्यादा घेर वाली पटियाला सलवार बना सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो पे लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा है। आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें, उससे आपको मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और फ्रेंड्स आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you.